एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। तो जैसे आप लोग परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इसमें आप लोग चीज़ों को फॉलो भी कर रहे होंगे जो लोगों से सुनते हैं या अपने तरीके से जो आपको सही लगता है वो आप करते होंगे। जैसे कि कहा जाता है कि सुबह उठ के पढ़ो या तो रात में समय दो, जैसे भी है आपको मैनेज तो करना पड़ेगा। आपका जो टॉपिक है उसको कवर करने के लिए जैसे भी आपको मैनेज करना पड़ेगा, जब भी आपको मौका मिले आप पढ़ते होंगे। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात आप लोगों से, छोटी सी है लेकिन मेरा अनुभव है जो मैंने महसूस किया तो उस टाइम में मैं आप लोगों से बताऊंगी कि क्या करना चाहिए अगर आप सुबह उठते हैं और रात में अगर आप देर तक समय देते हैं तो कैसे क्या करेंगे कि उस समय भी आप अपनी पढ़ाई और बेहतर कर सकते हैं। जैसे क्या होता है ना कि अक्सर आप लोगों ने ये भी देखा होगा बहुत सारे लोगों को कि जो सुबह उठते हैं वो बाकायदा चाय पी लेंगे, बाकायदे वो नहा लेंगे, मतलब बहुत सारे ताम झाम करने लगेंगे सुबह ही उठ के। वो सोचते हैं सब कुछ करने के बाद हम बैठेंगे पढ़ने, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही गलत तरीका होता है। क्योंकि पढ़ने के लिए जानते हैं ना कि ये हमारे दिमाग में जो मूड बनता है ना वो बड़े आ, कहते हैं ना कि क्विकली बनता है और वो तुरंत चला भी जाता है। जैसे संचारी भाव होता है ना उस तरह का होता है, समझिए पढ़ने का भाव। बाकी चीजें तो हमारे दिमाग में रहती भी हैं, लेकिन ये जो अच्छी चीजें होती हैं ना बड़ी जल्दी आती हैं और बड़ी जल्दी चली भी जाती हैं। तो अब इसमें हमको समझदारी ये करनी है कि मान लीजिए आप सुबह उठे तो अब आपके दिमाग में हो रहा है कि नहीं हम उठे हैं पढ़ने के लिए, आपके दिमाग में चल रहा है हम उठे हैं पढ़ने के लिए, अलार्म बजा आप उठे। अब वहां पे आपको जरूरी है भाई फ्रेश होना है, चलिए आपने ब्रश कर लिया, गर्म पानी पी लिया, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगी कि आप बाकायदे नहा लीजिए, धो लीजिए और बढ़िया से खा पी लीजिए तब बैठिए पढ़ने के लिए। कोई प्लान ऐसा करके मत पढ़िए कि मैं ये कर लूंगा तब, आप तुरंत बैठ जाइए किताब खोल के पढ़ने के लिए। अब अब पहले आप एक दो घंटा पढ़ लीजिए, अगर आपका मूड कर रहा है कि नहीं तुरंत हम उठे हैं पढ़ने के लिए और हमको पढ़ना है तो तुरंत आप पढ़ लीजिए, क्योंकि वो भाव कब चला जाए आपके दिमाग से, आपके दिल से कब वो भाव निकल जाए पढ़ने वाला, कुछ कहा नहीं जा सकता। हो सकता है कि आप नहाने लगे या बाकी चीज करने लगे और कुछ खा पी ले और तब आप बैठेंगे पढ़ने के लिए, हो सकता है आपका मूड चेंज हो जाए उस समय, तब पढ़ने बैठे हो सकता है ना मन करे। तो जैसे ही मन करता है ना आप वैसे ही तुरंत किताब लेके बैठ जाइए। रात में भी मैं कहूंगी कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं बहुत तामझाम फैलाते हैं कि भाई यहाँ नहीं सही है, वहाँ सही है, यहाँ नहीं सही है। अरे भाई जहाँ भी आपको जैसे भी सही लग रहा है, जहाँ भी आपको जगह मिल रही है वहीं बैठ जाइए पढ़ने के लिए जब आपका दिल कर रहा है। दोपहर में आप अगर सोए हुए हैं, आपको लगता है कि अभी मेरा पढ़ने का टाइम नहीं है, अभी तो मेरे मैंने डिसाइड किया है कि दोपहर में मैं अपने जॉब से आ, आता हूँ या आती हूँ या जो भी है, मैं काम करने के बाद ये टाइम मेरे रेस्ट करने का है। लेकिन अचानक से आपके अंदर कोई भी ऐसी बात सोच के motivation आता है कि नहीं भाई पढ़ना चाहिए, अब आपका मूड कर रहा है पढ़ने का, दिल कह रहा है। अब उस समय अगर आप ये सोचेंगे कि नहीं ये तो मेरा टाइम रेस्ट करने का है, नहीं ये आपको नहीं करना, आपको तुरंत बैठ जाना है पढ़ने के लिए और फिर बाकी काम को आपको बाद में करना है। कहने का मतलब ये है ना कि जब दिल करे, बस इतना जान लीजिए कि, कि ये भाव ऐसा है ना कि आएगा तो तुरंत चला भी जाएगा, ठीक है। तो जब मन करे, आप जैसे भी हालत में, अगर मन कर रहा है पढ़ने के लिए तो आप पढ़ लीजिए तुरंत, क्योंकि उस टाइम का पढ़ा हुआ ना आप समझिए कि सौ गुना स्पीड से वो ज्यादा काम करता है। वैसे आप मूड बना के पढ़ेंगे, आपको जबरदस्ती अपना मन लगाना पड़ेगा, हो सकता है कि ना मन लगे तब भी आपको लगाना पड़ेगा, तो वो उतना इफेक्टिव नहीं होगा। जब अपने से होता है ना कि नहीं मुझे करना है, मुझे पढ़ना है, बहुत तेज मन कर रहा है पढ़ने का, कोई motivation आएगा, तुरंत बैठ जाइए पढ़ने का, सारे काम को छोड़ के। मैं एक बात आप लोगों से और कहूंगी कि जब तक ये पढ़ाई का समय चल रहा है, सबको किनारे करिए। आपकी प्रथम प्रायोरिटी जो होनी चाहिए आपकी study होनी चाहिए, बाकी कोई भी चीज़ कितनी भी ज़रूरी हो वो सेकंड नंबर पे होनी चाहिए। क्योंकि अगर आपको ये भी कहेंगे कि मेरे साथ बच्चा है, मेरे साथ ये है, मेरे साथ, मैं मानती हूँ कि वो करना पड़ता है, देखना पड़ता है, लेकिन एक तरह से देखा जाए तो हम लोग जो भी कर रहे हैं अपने परिवार के लिए, बच्चे के लिए कर रहे हैं। और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं ना कि ये हम, ये पढ़ाई ऐसी है ना कि जो आपके अपनों के लिए ही काम आने वाली है, आपके लिए ही काम आने वाली है। तो इसको सबसे नंबर वन पे रखना है, सब कुछ छोड़ के इसको करना है। उसके बाद जो बहुत ज़रूरी है उसको करना, आपको बांटना पड़ेगा, आपको दिमाग से सोचना पड़ेगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो भाई बहुत ज़्यादा कहते हैं ना कि ताम झाम आपको नहीं फैलाना है, जैसे हैं आप वैसे ही पढ़ लीजिए। कहते हैं ना कि अ, आप अगर और कहीं जाएंगे, मार्केट अगर आप जा रहे हैं तो आप कैसे कपड़े पहने हैं सब लोग हो सकता है माइंड करें या और कहीं है, लेकिन आप परीक्षा देने जाएंगे तो कोई नहीं देखेगा कि आप क्या पहने क्या नहीं। वहां पे आपका परफॉर्मेंस, आपका अंडरस्टैंडिंग वो पेपर के साथ क्या है वो काम आएगा, आपका रिजल्ट वहां पे मैटर रखता है। तो ये पढ़ाई ऐसी चीज़ है ना कि कोई चीज़ मैटर नहीं रखती कि आप कैसे हालत में है, कैसे घर में है, क्या है क्या नहीं है, आप क्या खाए हैं क्या पिए हैं, कैसी स्थिति में है। मैं कह रही हूँ ना कि जिसके पास कुछ भी नहीं है वही इंसान पढ़ता है, जिसके पास कोई संसाधन नहीं है वही इंसान कुछ कर गुजरता है, कुछ कर, मतलब अपनी लाइफ में कुछ भी कर गुजरता है। तो आपको भी ये सोचना है कि अभी जो भी है, जैसी भी हालत है, अब ये नहीं कि वो तो आ, अच्छा एक्सक्यूज मत दीजिए। जैसे होता है ना कि उसने, उसके पास ये चीज थी तो उसने कर लिया, मेरे पास नहीं है। नहीं, उसके पास थी तो वो किया, ठीक है, उसने अपनी मेहनत की, लेकिन आपके पास नहीं है तब भी आपको आप कर सकते हैं। ये तो कोई बहाना ही नहीं है कि अरे उसके साथ तो ये सिचुएशन थी, वो तो अपने मम्मी घर रहती थी तो उसके घर सारे सपोर्ट कर रहे थे, वो उसने कर लिया, मैं ससुराल में हूँ। नहीं भाई, बहुत सारे लोग आपके, आपके सामने वीडियोस भी जाते होंगे जो ससुराल में रहते हैं वो भी करते हैं, और मम्मी घर यह है रहो, या बहुत सारे लोग ये कंपेयर करते हैं कि वो उसने लाइब्रेरी ज्वाइन कर लिया तो वो पढ़ ली और मैंने तो सेल्फ study की तो नहीं मैं पढ़ पाया। ये भी चीज़ होती है। नहीं, ये भी गलत गलत बात है, जरूरी नहीं है आप लाइब्रेरी में जिसका मन नहीं लगे वो सात घंटे आठ घंटे जाके वो चला आएगा, कुछ नहीं कर पाएगा। कुछ लोग इलाहाबाद जाते हैं तैयारी करने के लिए, घर छोड़ के वहां पे रेंट पे रह के रहते हैं। बहुत माँ बाप सोचते हैं कि चलो भाई यहाँ से घर से दूर रहेगा, बस पढ़ने से मतलब रहेगा, लेकिन वहां पे आकर आपका दिल ही नहीं लगेगा पढ़ने में तो वो भी बेकार है। आप कहीं भी रह के पढ़ सकते हैं, कोई सिचुएशन नहीं। मेरे पास study टेबल नहीं है, मेरे पास लाइट नहीं है, मेरे पास घर नहीं अच्छा है, बहुत गर्मी होती है, बहुत ठंडी लगती है, ये कोई मैटर नहीं रखता है। पढ़ाई ऐसी चीज़ है, कोई भी चीज़ आपके उस पर बाधा नहीं बन सकती अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो। और अगर आपके पास कोई चीज़ नहीं है तो ये सबसे बड़ा motivation आपके लिए है कि भाई अब तो पढ़ के यही चीज़ लाना है मुझे, मेरे पास जो चीज़ नहीं है मैं पढ़ के नौकरी करूंगा या नौकरी करूंगी और अपने पैर पर खड़ी होंगी, जो मुझे चाहिए मैं ले लूंगी। तो ये तो सबसे बड़ा motivation है कि मेरे पास ये चीज़ नहीं है। तो कोई भी एक्सक्यूज मत दीजिए कि उसके पास ये है तो उसने किया, मेरे पास नहीं है तो मैं नहीं कर पाई। ये बस बहाना है।
और कभी गलती से भी इन चीज़ों की तरफ ध्यान भी मत दीजिएगा, क्योंकि जानते हैं ये चीज़ें बड़ी अच्छी लगती हैं, अपने आप को सांत्वना देने के लिए चीज़ें बहुत आ, काम आती हैं। जैसे जब कोई असफल होता है और फिर आगे भी उसको लाइफ में मेहनत नहीं करना रहता है, तो वो ऐसी चीज़ों को खोजता है, मन जो है ना ऐसी चीज़ों को ढूंढता है अपने आप को सांत्वना देने के लिए। फिर अगर आप ऐसे चीज़ों पर सपोर्ट करेंगे, इन चीज़ों पर माइंड करेंगे, इन चीज़ों की बातों बात बात करेंगे कि हाँ इस वजह से मेरा नहीं हुआ, नहीं तो मैं कर लिया होता, नहीं, आप ये सब मत करिए। आप बस फोकस करिए कि क्या गलती रह गई, अब से जितना मैंने मेहनत किया था उसका मैं दुगुना चौगुना करूंगा, मुझे सब कुछ छोड़ने की जरूरत है, इतना साल बर्बाद हो गया, अब मुझे कुछ बर्बाद करने की जरूरत नहीं है। आप ऐसे करके पढ़िए। तो कहने का मतलब है इस वीडियो में ये कि आप अगर सुबह उठते हैं तो जल्दी से जल्दी आपकी जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो करके आप तुरंत बैठ जाइए पढ़ने के लिए। हाँ, अब ये नहीं कि झाड़ू लगा ले चलो तब हम काम करेंगे, अरे अच्छा ये सुबह का टाइम है ये बहुत ज़रूरी है, कुछ ज़रूरी नहीं है। और ये भी बता, ईश्वर सब देखते हैं, आपका कर्म ही आपके आगे आता है। भगवान की तरफ से कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि आप ये करके बैठो तभी आपको कुछ नहीं, आप जैसे भी हालत में है बैठ जाइए पढ़ने के लिए। रात में है जैसे भी आपको जहाँ जगह मिलती है बैठ के पढ़िए, जो भी है सब कुछ करिए, कुछ भी इसमें ऐसा कोई नियम नहीं है कि ये करना चाहिए वो नहीं करना चाहिए। तो समय को बचाइए, क्या इंपॉर्टेंट है उस पर ध्यान रखिए और अपना रास्ता खुद बनाइए। कोई भी आपको आपके घर में या कोई समाज में आके आपको नहीं कहने आएगा कि बेटा तुम ये पढ़ लो, तुम ये काम कर लो, क्यों कोई कहेगा? अगला तो इंतजार में रहता है कि चलो अच्छा है, ये परेशान है तो अच्छा है। आप खुद समझदारी से काम करिए। अगर आप समय दे रहे हैं तो उस समय को और बर्बाद मत करिए। आपने पैसा लगाया है, फॉर्म भरा है, कोचिंग लिया है, किताबें खरीदी है, सेल्फ Study कर रहे हैं, जो भी है, आपके आपका ये जो समय है ना ये बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे बड़ी बात है, आप बहुत महत्वपूर्ण है, आपकी जिंदगी बहुत महत्वपूर्ण है, इसको ऐसे जाने मत दीजिए। खूब मजे से पढ़िए, मन लगा के पढ़िए। उसके बाद जब एक बार आपकी जॉब लग जाएगी ना तो जिंदगी में आपको बहुत सुकून मिलेगा। फिर आप आराम से अपनी पूरी जिंदगी काटेंगे और आप आर्थिक रूप से भी मजबूत रहेंगे, सामाजिक रूप से प्रतिष्ठा बढ़ेगी और आपके मन को सुकून मिलेगा कि भाई चलो अब जो भी है सब अच्छा है। तो फिर मेरे ख्याल से आपको ये बातें समझ में आई होंगी और आप मन लगा के पढ़ेंगे, क्योंकि आप लोग जब पढ़ते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप लोग कमेंट करते हैं अच्छे अच्छे कि हाँ मेरा ये चीज़ कंप्लीट हुआ, ये है, ठीक है। आप लोग अपने प्रॉब्लम भी लिखते हैं तो मैं उसके लिए हूँ, जो मुझे सही लगता है मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कोई बात होगी तो कमेंट के माध्यम से बताइएगा।